इस tutorial में हम ये थ्योरम प्रूव करेंगे which says chords equidistant from the center of a circle are equal in length. तो पहले हम कुछ टर्म समझ लेते हैं। यहाँ पे ये मेरे पास एक सर्कल है, सर्कल के किन्हीं दो पॉइंट्स को अगर मैं स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर दूं तो वो लाइन क्या होती है, कॉर्ड। ओके, अब हमें गिवन है कि दो कॉर्ड्स या दो से ज़्यादा कॉर्ड्स, कितने भी chords equidistant from the centre, centre से equidistant, उसका मतलब ये है, अब सबसे पहले ये समझ लेते हैं डिस्टेंस क्या होता है। कोई एक लाइन, कहीं पे भी कोई एक पॉइंट, वहाँ से अगर मैं एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करूँ इस लाइन के ऊपर, तो इसको मैं बोलूँगा इस पॉइंट का इस लाइन से डिस्टेंस। ये सब चीज़ें हम इसकी जस्ट पिछली थ्योरम में भी कर चुके हैं, ये उसका कन्वर्स है। ओके, तो ये हो गया इसका डिस्टेंस। अब हमें ये गिवन है कि कोई भी दो या दो से ज़्यादा कितने भी कॉर्ड्स हैं जो सेंटर से equidistant है, यानी कि अगर मैं यहाँ परपेंडिकुलर ड्रॉ करूँ तो ये जितनी लेंथ बनेगी, इस कॉर्ड के ऊपर भी अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करूँ तो ये लेंथ और ये लेंथ आपस में बराबर होगी, यानी कि ये दोनों कॉर्ड्स ये सेंटर से equidistant हैं। तो प्रूव करना है कि ये लेंथ और ये लेंथ, यानी कि ये दोनों कॉर्ड्स आपस में सेम लेंथ की है, आर इक्वल इन लेंथ। तो इसको और इसको मुझे बराबर लेंथ का प्रूव करना है, ठीक है। तो ये मैंने दो कॉर्ड्स ले ली, ए बी और सी डी। तो सेंटर से मैंने यहाँ पे परपेंडिकुलर ड्रॉ किया और एक परपेंडिकुलर इसके ऊपर भी ड्रॉ कर लिया। तो अब मुझे गिवन क्या है कि ओ ई और ओ एफ ये लेंथ आपस में बराबर है, ये दोनों कॉर्ड्स सेंटर से equidistant हैं। दूसरा equidistant, तो ये डिस्टेंस का मतलब ये एंगल क्या हो गया 90 डिग्री, ये मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, तो ओ ई परपेंडिकुलर है ए बी पे और ओ एफ परपेंडिकुलर है सी डी पे। प्रूफ क्या करना है कि ए बी और सी डी ये भी आपस में बराबर हैं। अब इसको प्रूव करने के लिए मुझे क्या करना है, मुझे ये दो ट्रायंगल्स बनानी है और उनको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। कौन सी दो ट्रायंगल्स, चाहे ओ को ए से ज्वाइन कर दो चाहे बी से। तो चलो मैं इसको बी से ज्वाइन कर देता हूँ। सिमिलरली इस कॉर्ड में ओ को सी से ज्वाइन कर दो या डी से, तो चलिए हम डी से ज्वाइन कर देते हैं। और अब मुझे ये प्रूव करना है कि ये और ये, ये दोनों ट्रायंगल्स आपस में कॉन्ग्रुएंट है। अगर मैं कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर देता हूँ तो ई बी और एफ डी इसकी लेंथ आपस में बराबर आ जाएगी, और अगर ये बराबर आ जाएगी तो इसका डबल भी बराबर हो जाएगा। ये इसका डबल क्यों है ये भी मैं एक्सप्लेन करूंगा, बट पहला काम हमारा ये है कि ई बी और एफ डी को इक्वल प्रूव करो। तो लेट्स डू दैट. यही दो ट्रायंगल्स ले लेते हैं, in triangle O E B and triangle O F D.
अब इन दोनों ट्रायंगल्स में सबसे पहले तो ये एंगल हमें 90 डिग्री का गिवन है। Angle O E B is congruent to angle O F D, दोनों क्या है 90 डिग्री। क्यों? ये है हमें गिवन। गिवन कैसे? ये इस पे परपेंडिकुलर, ये इस पे परपेंडिकुलर, ये लाइन इस पे परपेंडिकुलर, ये लाइन इस पे परपेंडिकुलर, तो ये दोनों एंगल्स हो गए 90 डिग्री के। अब ये जो साइड है ओ बी और ओ डी, ये बराबर होंगे, क्यों? ये भी रेडियस और ये भी सर्कल का radius. So O B is congruent to O D because these are radii of circle. और थर्ड ओ ई और ओ एफ ये पहले ही कॉन्ग्रुएंट गिवन है, ठीक है। तो O E is congruent to O F, ये हमें क्या है गिवन कि ये डिस्टेंस बराबर है, ठीक है। तो मेरे पास आ क्या गया यहाँ से, एक तो राइट एंगल, फिर राइट एंगल के सामने वाली साइड हाइपोटेन्यूज, और फिर कोई एक side that's called just side. तो दो ट्रायंगल्स में एक राइट एंगल, हाइपोटेन्यूज और कोई एक साइड अगर कॉन्ग्रुएंट हो तो ट्रायंगल्स क्या होती हैं, congruent. So by R H S theorem triangles are congruent. R H S theorem का अगर प्रूफ देखना हो तो मैंने टॉप राइट कॉर्नर में लिंक दिया, आप उसको देख सकते हो। अब ट्रायंगल्स अगर कॉन्ग्रुएंट हो गई तो उनके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स भी कॉन्ग्रुएंट होंगे। So using C P C T C we can say ये साइड इसके कॉन्ग्रुएंट थी, ये साइड इसके कॉन्ग्रुएंट थी, तो यही तीसरी साइड बची, तो ये इसकी तीसरी साइड के कॉन्ग्रुएंट हो गई। तो यानी कि E B is congruent to F D, ठीक है, ये पार्ट हो गया। अब आप ये देखो कि मेरे पास किसी भी सर्कल में कोई भी कॉर्ड हो, कोई भी कॉर्ड सेंटर से अगर मैं उसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूँ, सेंटर से अगर मैं उसके ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूँ तो वो परपेंडिकुलर हमेशा उसको बाइसेक्ट करता है, यानी कि ये लेंथ और ये लेंथ आपस में हमेशा बराबर होती है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि ई बी जो है वो ए बी का हाफ है, ठीक है। यूजिंग दिस थ्योरम ये कॉर्ड है तो परपेंडिकुलर इसको बाइसेक्ट करेगा, तो यानी कि जितना ई बी है उतना ही ए ई भी होगा, जितना एफ डी है उतना ही सी एफ भी होगा। तो यानी कि ये साइड अगर इसके बराबर है तो इसका डबल ये हो गया, इसका डबल ये हो गया, तो ये भी आपस में बराबर होगा, ठीक है। This implies A B is congruent to C D, ठीक है, यही हमें प्रूव करना था। और इसके लिए आप एक थ्योरम का रेफरेंस ले सकते हो जिसका लिंक मैंने टॉप राइट कॉर्नर में दिया हुआ है। अगर तो आपको ये यहाँ पे समझ आ गया तो आप इस थ्योरम को यहीं छोड़ सकते हो, नहीं तो मैं और फर्दर एक्सप्लेन कर देता हूँ यहाँ से। E B is congruent to F D, ठीक है। हमारे पास क्या आया था, E B is congruent to F D. Now O E is perpendicular on A B, ये हमें गिवन है, and O F is perpendicular on C D. तो हम वही वाली थ्योरम जो मैंने पहले एक्सप्लेन की थी उसको यूज़ करके हम इससे ये कंक्लूड कर सकते हैं कि ओ ई इसको बाइसेक्ट करता है, right. So O E, this implies O E bisects A B and O F bisects C D. और इस थ्योरम का रेफरेंस मैंने टॉप राइट कॉर्नर में पहले दिया था, आप उसको देख सकते हो। अगर ये इसको बाइसेक्ट करता तो यानी कि ये साइड इसके बराबर हो गई। This implies A E is congruent to E B and यहाँ से ये साइड इसके बराबर हो गई, C F is congruent to F D, right. Now E B is congruent to F D, तो लेंथ की टर्म्स में क्या हो गया कि E B is equal to F D, ठीक है, लेंथ की टर्म्स में बराबर हो गई। तो इसको अगर मैं यहाँ दोबारा यूज करूँ, this implies two times E B is equal to two times F D, और टू टाइम्स ई बी क्या हो गया मेरे पास, टू टाइम्स ई बी हो गया मेरे पास ए बी, क्योंकि जितना ये है उतना ही ए है। सो टू टाइम्स ई बी मेरा कितना हो गया A B, this implies A B is congruent to C D, क्योंकि टू टाइम्स एफ डी जो है वो हो गया C D, hence proved. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.